om shanti. यह बाबा की सेवा के लिए नया चैनल चालू किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.
om shanti. आज दिनांक 24 march 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाबा वरदान में बोले, त्रिकालदर्शी स्थिति द्वारा मूंझने की परिस्थितियों को मौज में परिवर्तन करने वाले कर्मयोगी भव। आज बाबा हम बच्चों को कर्म योगी भव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, त्रिकालदर्शी स्थिति द्वारा मूंझने की परिस्थितियों को मौज में परिवर्तन करने वाले कर्म योगी भव। डिटेल में बाबा बोले, जो बच्चे त्रिकालदर्शी हैं वे कभी किसी बात में मूंझ नहीं सकते, क्योंकि उनके सामने तीनों काल क्लियर हैं। जब मंजिल और रास्ता क्लियर होता है तो कोई मूंझता नहीं। अर्थात बाबा आज हम बच्चों को त्रिकालदर्शी सीट पर सेट होने की श्रीमत दे रहे हैं कि तुम बच्चे त्रिकालदर्शी की सीट पर सेट रहो तो कभी भी मूंझ नहीं सकते, क्योंकि त्रिकालदर्शी बच्चों की निशानी है। उनके सामने लक्ष्य भी होता है, लक्षण भी होते हैं और मंजिल पे पहुंचने के लिए बीच में आने वाले रोड़े वह भी पता होते हैं। तो हर मंजिल को प्राप्त करने के लिए रास्ते को क्लियर करना, रास्ते को समझ बूझ कर चलना, उसमें मूंझना नहीं, यह त्रिकालदर्शी बच्चों की निशानी है। क्योंकि बाबा ने हम बच्चों को ड्रामा के आदि मध्य अंत का नॉलेज दिया है, तीनों कॉलों की नॉलेज सुनाई, तो उस हिसाब से हम बच्चे अभी ब्राह्मण सो फरिश्ता सो देवता बनने वाले हैं। तो जब हमारे सामने बाबा ने श्रीमत दी कि मुझे याद करो, मेरी एक एक श्रीमत को एक्यूरेट फॉलो करो, तो तुम बच्चे मौज में रहोगे। तो याद के साथ साथ जब हम बाबा के ज्ञान का स्वरूप बनते हैं तो ऐसी कोई परिस्थिति नहीं हो सकती जो हमें हरा दे। आगे बाबा बोले, त्रिकालदर्शी आत्माएं कभी कोई बात में सिवाय मौज के और कोई अनुभव नहीं करती। चाहे परिस्थिति मुझाने की हो, लेकिन ब्राह्मण आत्मा उसे भी मौज में बदल देगी, क्योंकि अनगिनत बार वह पार्ट बजाया है। यह स्मृति कर्मयोगी बना देगी। वह हर काम मौज से करते हैं। अर्थात बाबा हम बच्चों को त्रिकालदर्शी आत्मा की एक और विशेष निशानी बता रहे हैं कि वे बच्चे सदा मौज का अनुभव करते हैं, कभी भी किसी भी परिस्थिति में किसी भी कार्य में मूंझते नहीं हैं। और ब्राह्मण आत्मा सदा मौज में रहने वाली आत्मा है, क्योंकि ब्राह्मण उन्हें कहा जाता है जो पिता परमात्मा द्वारा ब्रह्मा मुख वंशावली संतान बनते हैं और पिता परमात्मा के बताए हुए मार्ग पर चलते हैं, उसकी याद में रहकर कर्म करते हैं, उस पिता परमात्मा के ज्ञान का स्वरूप बनते हैं। तो जो आत्माएं अपने स्वरूप में आदि मध्य अंत को देखकर हर कर्म करती हैं, हर रास्ता सहज और स्वतः पार करती हैं, क्योंकि सर्वशक्तिमान पिता को सदा अपने साथ रखते हैं। तो चाहे व्याधि हो, रोग हो, कोई भी परिस्थिति हो, जिस प्रकार हमने दादियों को देखा, इतना रोग होने के बावजूद, इतना दर्द होने के बावजूद एक भी परिस्थिति का अनुभव उनके चेहरे चाल चलन द्वारा अनुभव नहीं होता था। वे सदा हर्षितमुख रहती थीं। डॉक्टर चेक करने आते थे, डॉक्टर से उनका हाल पूछ लिया करती थी। अर्थात सदा एक पिता परमात्मा की मौज में रहकर अपने हिसाब किताब को चुकतू करने के लिए उस पिता परमात्मा से शक्तियां धारण कर सदा मौज में रहना, यही ब्राह्मण आत्माओं की निशानी है। तो कोई भी परिस्थिति हो, कोई भी ग्लानि करने वाली आत्मा का पार्ट हो, अपकारी आत्मा का पार्ट हो, उन्हें ब्राह्मण आत्माएं सहज परिवर्तन कर सभी में मौज का अनुभव करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि कल्प कल्प हमने यह पार्ट बजाया है। नथिंग न्यू का पार्ट सदा स्मृति में पक्का होता है। तो मौज में रहने के लिए बाबा ने कर्मयोगी भव का वरदान दिया। कर्मयोगी अर्थात कर्म करते करते उस पिता निराकार परमात्मा की याद में रहना, अपने मन और बुद्धि को सदा उस पिता परमात्मा पर एकाग्र रख हर कर्म करना, तो हर कर्म सहज और स्वतः हो जाएगा। स्लोगन में बाबा बोले, सर्व का सम्मान प्राप्त करना है तो हर एक को सम्मान दो।
सर्व का सम्मान प्राप्त करना है तो हर एक को सम्मान दो। जिस प्रकार ब्रह्मा बाबा हर आत्मा को अपने आगे रखते थे, उन्हें रिगार्ड देते थे, क्योंकि ब्राह्मणों के लिए बाबा ने श्रीमत दी है कि देने में ही लेना समाया हुआ है। तो जब हम किसी को सम्मान देते हैं तो उससे रिटर्न में हमें सम्मान प्राप्त होता है। आज बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो सार सुनाया, सार का मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, एकांत में बैठ पढ़ाई करो तो धारणा बहुत अच्छी होगी। सवेरे सवेरे उठकर विचार सागर मंथन करने की आदत डालो। एकांत में बैठ पढ़ाई करो तो धारणा बहुत अच्छी होगी। सवेरे सवेरे उठकर विचार सागर मंथन करने की आदत डालो। प्रश्न किया बाबा ने, फुल पास होना है तो कौन से ख्याल आने चाहिए, कौन से नहीं आने चाहिए? फुल पास होना है तो कौन से ख्याल आने चाहिए, कौन से नहीं आने चाहिए? उत्तर में बाबा बोले, फुल पास होने के लिए सदा यही ख्याल रहे कि हमें रात दिन खूब मेहनत करके पढ़ना है। अपनी अवस्था ऐसी ऊंची बनानी है जो बाप दादा के दिल तख्त पर बैठ सके। नींद को जीतने वाला बनना है, खुशी में रहना है। बाकी यह ख्याल नहीं आना चाहिए कि ड्रामा में व नसीब में जो होगा वह मिल जाएगा। यह ख्याल अलबेला बना देगा। गीत सुनाया बाबा ने, तुम्हें पाके हमने जहां पा लिया। धारणा में मुख्य सार बाबा बोले, पहला पॉइंट, जो कर्म हम करेंगे हमको देख और करेंगे, इसलिए हर कर्म पर ध्यान देना है। बहुत बहुत निर्मांचित निरंकारी बनना है, अहंकार को तोड़ देना है। पहला पॉइंट बाबा बोले, जो कर्म हम करेंगे हमको देख और करेंगे, इसलिए हर कर्म पर ध्यान देना है। बहुत बहुत निर्मांचित निरंकारी बनना है, अहंकार को तोड़ देना है। दूसरा पॉइंट बाबा बोले, अपना नसीब अर्थात तकदीर ऊंचा बनाने के लिए अच्छी रीति पढ़ाई पढ़नी है। सवेरे सवेरे उठकर बाप को याद करने का शौक रखना है। अपना नसीब अर्थात तकदीर ऊंची बनाने के लिए अच्छी रीति पढ़ाई पढ़नी है। सवेरे सवेरे उठकर बाप को याद करने का शौक रखना है। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, om shanti.